हेलो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब। आज के सेशन में हम जब किसी Rectangular Sheet को फोल्ड करके, चाहे वो कागज़ की पेपर की शीट हो या टिन की शीट हो वगैरह वगैरह, उसको फोल्ड करके cylinder फॉर्म करते हैं, उस पर बेस्ड जो क्वेश्चंस आते हैं, चाहे वो volume से रिलेटेड हो या surface area से रिलेटेड हो, उनका कॉन्सेप्ट क्या होगा, कैसे ऐसे क्वेश्चंस को हमें अप्रोच करना है, ये समझेंगे। सबसे पहले एक बेसिक बात समझ लेते हैं। देखो, जब भी हमें कोई Rectangular Sheet दिया है या कोई रेक्टेंगल है, अगर हमें रेक्टेंगल गिवन है, जैसे कि ये हमने शीट लिया हुआ है ए फोर शीट, तो अगर हम रेक्टेंगल को फोल्ड करते हैं, फोल्ड करने के दो तरीके हैं। जब भी किसी रेक्टेंगल को फोल्ड करेंगे तो या तो हम लंबाई के सापेक्ष उसको फोल्ड करेंगे, लेंथ के सापेक्ष फोल्ड करेंगे, और या फिर हम उसको उसकी ब्रेड्थ या चौड़ाई के सापेक्ष फोल्ड कर सकते हैं। और दोनों ही से जो cylinder फॉर्म होंगे उनका volume अलग अलग होगा, ठीक है। तो जब भी हम इस शीट को अगर लंबाई के सापेक्ष फोल्ड करते हैं तो हमारा एक cylinder फॉर्म होगा। ये एक cylinder बन गया हमारा, ठीक है, ये एक cylinder बन गया। और इस cylinder का volume क्वेश्चन पूछ, में पूछा जा सकता है। तो अगर हमसे volume पूछा जाता है, हमें ये बात समझनी जरूरी है कि जब भी हम फोल्ड कर रहे हैं तो देखो, अगर लंबाई के सापेक्ष फोल्ड कर रहे हैं तो जो सर्कल बन रहा है बेस का, ये जो लंबाई है हमारी, यही तो उसकी परिधि होगी, यही तो उसका पेरीमीटर होगा, इजंट इट सो। और जो चौड़ाई है हमारी वो लंबाई हो जाएगी, यानी ऊंचाई हो जाएगी, बेलन की ऊंचाई हो जाएगी, ठीक है। क्वेश्चन में curved surface area तो कभी नहीं पूछा जाएगा, बट इसका कॉन्सेप्ट समझना जरूरी है कि जब भी हम किसी Rectangular Sheet को कर्व करेंगे तो बेसिकली जो उस बेलन का curved surface area है वो उस Rectangular Sheet का एरिया ही तो होगा, इजंट इट सो। भाई ये जो Rectangular Sheet का एरिया है यही तो उसका curved surface area हो जाएगा। क्या ये बात क्लियर होती है? और दो तरह से हम बना सकते हैं cylinder, लंबाई वाला तो देख ही लिया, ऐसे ही चौड़ाई से भी cylinder फॉर्म किया जा सकता है। तो कभी हमसे इन दोनों सिलेंडर्स के volume का रेशियो भी पूछा जा सकता है। अब इसका कॉन्सेप्ट डिटेल में थ्योरी में समझते हैं। चीज़ें तो हमने देख लिया कि कैसे सिलेंडर्स बनेंगे, अब यही बात हम थ्योरी में समझते हैं। तो अगर कोई भी हमें शीट गिवन है और उस शीट की लेंथ एल है, ब्रेड्थ बी है, लंबाई एल है और चौड़ाई बी है, तो उससे फॉर्म करने के दो तरीके हैं। या तो हम ऐसा करेंगे कि लंबाई के सापेक्ष उसको फॉर्म कर दें, यानी कि लंबाई को अराउंड घुमाएँ, ठीक है। तो इस केस में जो परिधि होगी हमारी, जो पेरीमीटर होगा वो लेंथ के बराबर होगा, यानी लेंथ हमारी टू पाई आर के बराबर होगी। यहां से रेडियस आ जाएगी हमारी एल अपॉन टू पाई, और जो हाइट होगी वो हो जाएगी ब्रेड्थ के बराबर, चौड़ाई के बराबर। आर वन एच वन लिख लेते हैं सिंप्लीफिकेशन के लिए। तो जब हम लंबाई के सापेक्ष इसको मोड़ेंगे तो हमारी रेडियस आ जाएगी एल बाई टू पाई और हाइट आ जाएगी बी। अब अगर हमें volume निकालना है इसका, तो volume क्या होगा? Volume हो जाएगा pi R square H, pi R one square H one, यानी कि पाई into L by two pi का होल स्क्वायर इंटू बी, यानी कि L square B upon four pi square into pi, यानी कि अपॉन फोर पाई, ये हमारा volume आ जाएगा। क्या ये बात समझ में आती है? ठीक है। और जैसा हमने देखा कि दोनों ही केसेस में जो हमारा curved surface area है वो तो चेंज नहीं होगा, तो curved surface area तो एल इंटू बी ही रहेगा, तो इसको अलग से कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर total surface area पूछता तो total surface area हो जाता curved surface area, यानी कि L into B plus two times base area, और जो बेस एरिया होगा वो हमारा क्या होगा, ठीक है, बेस एरिया क्या है, पाई आर स्क्वायर, यानी कि two times pi into R है एल अपॉन टू पाई का होल स्क्वायर। बाकी डिपेंड करता है, अगर हम हमने इसको फोल्ड कर दिया, एक टिन की शीट को फोल्ड किया और फोल्ड करके अगर हम बाल्टी बना रहे हैं या कुछ ऐसा कंटेनर बना रहे हैं तो उसमें तो एक साइड का ही बेस एरिया होगा। तो अगर कंटेनर बना रहे हैं और कंटेनर का total surface area पूछा जाता है जिसमें पानी भरा है या कुछ भी भरा है या कुछ भरा जा सकता है, तो हमेशा ध्यान रखना है कि उस केस में हमें टू टाइम्स बेस एरिया नहीं ऐड करना है, फिर हमें एक टाइम बेस एरिया ऐड करना होगा। ठीक है, तो अगर कोई कंटेनर हम फॉर्म कर रहे हैं इन केस ऑफ कंटेनर, तो कंटेनर के केस में हमारा curved surface area तो रहेगा ही रहेगा, प्लस एक बार हमें बेस एरिया ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि कंटेनर में तो सिर्फ बेस होगा, टॉप पे तो कुछ होगा नहीं, क्योंकि टॉप पे भी आप लगा दोगे तो भरोगे कैसे कुछ भी। ठीक है, ये चीज़ समझ में आनी चाहिए। अब अगर हम इंस्टेड ब्रेड्थ के अलोंग इसको फोल्ड करें तब हमारा रेडियस जो है टू पाई आर वन, जो पेरीमीटर है हमारा टू पाई आर टू लिख देते हैं, आर टू लिख लेते हैं, तो ये ब्रेड्थ के बराबर होगा। यहाँ से हमारा आर टू की वैल्यू आ जाएगी बी अपॉन टू पाई, और एच टू हमारा यानी हाइट जो है वो लेंथ के बराबर आ जाएगी, और वी टू की वैल्यू हो जाएगी pi R two square H two, यानी pi into B by two pi का होल स्क्वायर इंटू एल। ये फॉर्मूले याद रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मैं अभी जब पूरा सेशन आप देख लोगे तो आपको इतने अच्छे से समझ में आ जाएगा कि आप सेकंड्स में क्वेश्चंस कर लोगे बिना किसी फॉर्मूले को याद किए हुए। ठीक है, बस आपको बने रहना है और हर बात जो कही जा रही है उसको ध्यान से समझने की कोशिश करनी है। तो ये वैल्यू हमारा आ जाएगा B square L upon four pi, और ऐसे ही total surface area आप निकाल लोगे। अब एक बार इन दोनों वैल्यूज को कंपेयर करो, वी वन को और वी टू को, इनको कंपेयर करो। ठीक है, तो वी वन हमारा आ रहा है, जब हम लेंथ के सापेक्ष फोल्ड कर रहे हैं तब volume आ रहा है हमारा L square into B upon four pi, और जब ब्रेड्थ के सापेक्ष फोल्ड कर रहे हैं तब volume हमारा आ रहा है B square into L upon four pi. तो क्या यहाँ से हम volume का रेशियो निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं। ठीक है, तो volume का रेशियो क्या आ जाएगा, V one upon V two या जब लेंथ के सापेक्ष फोल्ड कर रहे हैं उसको लिख देते हैं वी एल, और जब ब्रेड्थ के सापेक्ष तो वी बी। तो इनका जो रेशियो आ रहा है वो कितना आ जाएगा, L B upon four pi तो कैंसिल आउट हो जाएगा, दोनों में कॉमन है, सिर्फ ऊपर एक लेंथ का फैक्टर बचेगा और नीचे ब्रेड्थ का फैक्टर बचेगा, यानी कि एल अपॉन बी आ जाएगा। क्या ये बात समझ पा रहे हो? यानी कि जब हम लेंथ के सापेक्ष फोल्ड करेंगे तब जो volume आएगा, और जब ब्रेड्थ के सापेक्ष फोल्ड करेंगे तब जो volume आएगा, उनका जो रेशियो है वो लेंथ और ब्रेड्थ का ही रेशियो होगा, वो लेंथ और ब्रेड्थ का ही रेशियो होगा। और जैसे कि हमने देखा किसी भी शीट में लंबाई अगर हम चौड़ाई से ज़्यादा रखते हैं, यानी कि अगर लेंथ ब्रेड्थ से ज़्यादा है तो जब लेंथ के सापेक्ष फोल्ड करेंगे तो हमारा volume ज़्यादा आएगा। अगर लेंथ हमारी ब्रेड्थ से ज़्यादा है तो इसका मतलब है कि volume जबकि लेंथ के सापेक्ष हमने फोल्ड किया है वो ज़्यादा होगा जबकि ब्रेड्थ के सापेक्ष फोल्ड किया है, और जो रेशियो आएगा वो तो हमारा लेंथ और ब्रेड्थ का ही रेशियो होगा। इसी बात को एक और तरीके से समझ लेते हैं कि देखो हमारा फॉर्मूला होता है volume का pi into R square into H, ठीक है, या फिर अगर हम फोर से इसको मल्टीप्लाई और फोर पाई से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दें तो ये आ जाएगा फोर पाई स्क्वायर, क्यों कर रहे हैं ये भी समझ में आ जाएगा, four pi into pi R square H upon four pi, ऊपर वैल्यू आ गई four pi square R square into H upon four pi, two pi R का whole square into H upon four pi. अब यही तो हमारा L square B upon four pi या B square B square into L upon four pi हो रहा था, इजंट इट सो? ठीक है, क्योंकि किसी भी volume के फॉर्मूले में जब हम देख रहे हैं cylinder का volume का फॉर्मूला, cylinder का जो volume है वो रेडियस के स्क्वायर के समानुपाती है जबकि हाइट की पावर वन के समानुपाती है। रेडियस की स्क्वायर के समानुपाती है जबकि हाइट की पावर वन के समानुपाती है। तो volume कब बढ़ेगा? जब हम रेडियस बढ़ाएंगे। अगर हम रेडियस को डबल करें तो volume फोर टाइम्स हो जाएगा, लेकिन अगर हम हाइट को डबल करते हैं तो volume टू टाइम्स ही होगा। यानी कि अगर हमें volume ज़्यादा रखना है तो रेडियस ज़्यादा होनी चाहिए। क्या ये बात समझ में आती है? ठीक है, तो अगर volume तब ज़्यादा होगा जब रेडियस ज़्यादा होगी, यानी कि जब हम लंबाई को पेरीमीटर बनाएंगे, यानी कि लंबाई के सापेक्ष सर्कल बनाएंगे, तो रेडियस हमारी ज़्यादा आएगी और इसीलिए volume भी ज़्यादा होगा। क्या ये बात समझ में आती है? क्या ये बात क्लियर होती है? ठीक है, अब questions पे मूव ऑन करते हैं और questions में बाकी चीज़ों को समझते हुए चलेंगे। पहला सवाल कह रहा है, a rectangular sheet of paper 22 centimetre cross 12 centimetre is rolled along its length to form a cylinder. So we have to find out volume of the cylinder thus generated. तो कागज की एक आयताकार शीट है 22 सेंटीमीटर क्रॉस 12 सेंटीमीटर की।
और इससे हम cylinder बना रहे हैं जिसके लिए हम लंबाई के सापेक्ष इसको फोल्ड करेंगे और इस प्रकार उत्पन्न cylinder का हमें आयतन ज्ञात करना है। तो अगर लंबाई के सापेक्ष फोल्ड कर रहे हैं तो यहाँ पे टू पाई आर क्या आ जाएगा, ट्वेंटी टू के बराबर होगा, इजंट इट सो? और हाइट हमारी हो जाएगी ट्वेल्व के बराबर। क्लियर है? और अभी हमने फॉर्मूला तो जानते ही हैं, फिर फॉर्मूला क्या होगा हमारा, volume का फॉर्मूला हो जाएगा L square B upon four pi, अगर आप फॉर्मूले को याद कर रहे हो। अदरवाइज यहाँ से आप रेडियस निकाल लोगे, रेडियस आ जाएगी ट्वेंटी टू बाई टू पाई, ठीक है, और हाइट हमारा ट्वेल्व है, यानी कि पाई आर स्क्वायर एच में आप रेडियस डाल दोगे, आंसर आपका आ जाएगा pi into twenty two upon two pi into twenty two upon two pi into twelve. Pi से पाई कैंसिल आउट हो गया, ठीक है, और ये आ गया दो से काटेंगे छः पर जाएगा तो बाईस इंटू बाईस इंटू छः बटे दो, और एक पाई को रिप्लेस करेंगे तो ये आ जाएगा बाईस बटे सात, बाईस से बाईस कटा, दो से काटा तीन बार गया, ये सात ऊपर आएगा तो ट्वेंटी टू इंटू ट्वेंटी वन, ठीक है, तो ये आ जाएगा फोर सिक्सटी टू सेंटीमीटर क्यूब। क्या ये बात समझ में आती है? ठीक है, यही बात आप डायरेक्टली एल और बी की वैल्यूज यहाँ पे डाल के भी सीधे सीधे निकाल सकते थे। क्लियर है? ओके, पर क्योंकि पहला क्वेश्चन समझ रहे हैं इसलिए प्रॉपरली समझ रहे हैं तो कि, ताकि आपको मेथड समझ में आए, बाद में अपन इसको शॉर्ट कर लेंगे इस तरीके को। क्या ये बात क्लियर होती है? ठीक है, अब देखो यहाँ पे एक और चीज़ हमने पहले सेशन में देखी थी ना कि जब भी हमारा रेडियस सेवन सेंटीमीटर होगा तो पेरीमीटर यानी टू पाई आर की वैल्यू कितनी आएगी, फोर्टी फोर, और एरिया यानी पाई आर स्क्वायर की वैल्यू आएगी वन फिफ्टी फोर। तो ये इसको यूज करके भी हम कई बार वैल्यूज निकाल सकते हैं, इजंट इट सो? तो अगर टू पाई आर हमारा यहाँ पे ट्वेंटी टू आ रहा था तो हमें यहाँ से देख के ही समझ आना चाहिए था रेडियस हमारी कितनी आ जाएगी, सेवन बाई टू, है कि नहीं? ठीक है, इनफैक्ट यहाँ पे बाईस देखते ही ये बात समझ में आनी चाहिए रेडियस हमारी आएगी सेवन बाई टू, तो volume हो जाएगा बाईस बटे सात into seven by two into seven by two into twelve. सात से सात कट गया, चार से बारह तीन बार गया, तो बाईस इंटू इक्कीस सीधे सीधे आ गया। सॉल्व कर लोगे इसके बाद, ठीक है। तो अगर ये चीज़ें हमें क्लियर हो जाती हैं तो और भी क्वेश्चन हमारे लिए आसान हो जाता है। अगला सवाल देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कागज़ की एक आयताकार शीट है पच्चीस सेंटीमीटर क्रॉस थर्टी टू सेंटीमीटर की, और इसे cylinder बनाने के लिए उसको लंबाई के सापेक्ष हम मोड़ते हैं, तो इस प्रकार उत्पन्न cylinder का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा, curved surface area क्या होगा। हम ऑलरेडी जानते हैं कि अगर हम किसी शीट को फोल्ड कर रहे हैं तो शीट को फोल्ड करने के बाद में जो शीट का एरिया है, जो हमारे कागज का एरिया है, वही तो हमारा वक्र पृष्ठ बनेगा। तो क्या इसको निकालने के लिए हमें कुछ भी करने की जरूरत है? स्ट्रेट अवे आंसर आ जाएगा twenty five into thirty two.
यानी कि 800 स्क्वायर सेंटीमीटर। क्या ये बात क्लियर होती है? कहीं कोई डाउट इसमें? ये बात हम स्टार्ट में देख चुके हैं ना एक बार कि जब भी हम किसी शीट को फोल्ड करेंगे, जब भी हम किसी शीट को फोल्ड करेंगे तो यही शीट तो हमारा उसका कर्व सरफेस बनाएगा, ठीक है। तो curved surface area निकालने के लिए हमको कुछ भी और करने की ना रेडियस निकालने की जरूरत है, ना हाइट निकालने की जरूरत है, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। हमें सिर्फ और सिर्फ चुपचाप से ये जो हमें आयताकार शीट दी हुई है बस इसका एरिया निकाल लेना है, वही हमारा curved surface area होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एक Rectangular Sheet ऑफ पेपर है 44 सेंटीमीटर क्रॉस 20 सेंटीमीटर का, और इसको हमने रोल किया है along its length to form a cylinder, यानी कि क्योंकि 44 सेंटीमीटर है तो यहाँ से हमें क्लियरली दिख रहा है कि रेडियस हमारी हो गई 7 सेंटीमीटर और हाइट हो गई 20 सेंटीमीटर। क्वेश्चन पूछ रहा है कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, total surface area, और total surface area होता है 2 pi r into h plus r cylinder के लिए, ठीक है। तो ये वैल्यू आ जाएगी 2 पाई आर तो हमें पता ही है 44, और एच प्लस आर हो जाएगा 20 प्लस 7 यानी 27, तो 44 इंटू सत्ताईस हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है, क्लियर है। सात चौको अट्ठाईस यानी कि हमारा यूनिट डिजिट 8 होना चाहिए, ऑप्शन बी हमारा आंसर होगा। क्या ये बात समझ में आती है? ठीक, अदरवाइज ये करते कि सत्ताईस इंटू चार इंटू ग्यारह है, सत्ताईस इंटू चार है एक सौ आठ, एक सौ आठ इंटू ग्यारह, ग्यारह से मल्टीप्लाई करना तो आसान होता है, पहले आठ आएगा, फिर eight plus zero again eight, फिर जीरो प्लस वन, वन आ जाएगा, लास्ट में वन आ जाएगा, तो one one eight eight centimetre square. कहीं कोई समस्या? ठीक है, अगला क्वेश्चन करते हैं, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल जो एसएससी सीपीओ 2019 में आया है, सवाल कह रहा है हमसे कि 88 सेंटीमीटर की लंबाई का एक Rectangular Sheet का पेपर है और 11 सेंटीमीटर विड्थ है, उसको रोल करके हम एक cylinder बना रहे हैं और cylinder की जो हाइट होगी, जो चौड़ाई के बराबर होगी कागज़ के, जो ऊंचाई है cylinder की वो कागज़ की चौड़ाई के बराबर है, यानी कि हाइट तो हमारी 11 हो गई। और यहाँ से 2 पाई आर जब 88 के बराबर है तो हमको पता है कि रेडियस क्या आ जाएगी, 44 की डबल है, यानी कि यहाँ से रेडियस हमारी आ जाएगी 14 सेंटीमीटर। तो volume होगा पाई आर स्क्वायर एच, यानी कि बाईस बटे सात into fourteen into fourteen into eleven. और हमें पता है कि ये वैल्यू कितना होगा, 7 के केस में ये वैल्यू 154 होता है, तो इसका डबल कर रहे हैं, 14 के केस में ये हो जाएगा 4 टाइम्स, यानी कि 616। ठीक है, इतना लिखने की भी जरूरत नहीं थी। 616 इंटू इलेवन, अगेन 11 से ही मल्टीप्लाई करना है, तो सबसे पहले आ जाएगा 6, then 6 plus 1 7, then 6 plus 1 7, फिर 6, तो 6776 सेंटीमीटर क्यूब हमारा आंसर आ जाएगा। क्लियर है?
ओके, जिन लोगों को भी ग्यारह से मल्टीप्लाई करने का मेथड नहीं पता है तो एक बार फिर से देख लेते हैं। देखो, अगर हमें कोई वैल्यू दिया है, लेटेस्ट से नंबर दिया है फाइव थर्टी सिक्स और हमें इसको इलेवन से मल्टीप्लाई करना है, तो सबसे पहले यूनिट डिजिट में हम सिक्स लिख देंगे, फिर सिक्स और उसके अगले नंबर यानी थ्री को ऐड करेंगे, छः प्लस तीन नौ हो जाएगा, फिर तीन और पाँच को ऐड करेंगे, तीन प्लस पाँच आठ हो जाएगा, और आखिरी में हम पाँच को लिख देंगे। ठीक है, ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि जब भी ग्यारह से मल्टीप्लाई कर रहे हैं एक तरह से हम दस से मल्टीप्लाई करके उस नंबर को जोड़ रहे हैं। ठीक है, तो ये कोई सिंपल कॉमन सेंस है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला सवाल हमसे कह रहा है एक सिलेंड्रिकल, एक rectangular strip of dimensions 20 centimetre cross 12 centimetre is rolled to form a cylinder. तो 20 सेंटीमीटर क्रॉस 12 सेंटीमीटर आयाम का एक आयताकार पट्टी है और इसको हम दो तरीकों से मोड़ रहे हैं, एक तो लंबाई के सापेक्ष मोड़ रहे हैं और दूसरा चौड़ाई के सापेक्ष मोड़ रहे हैं। और सवाल ये पूछ रहा है इस प्रकार बने दोनों बेलनों के आयतन का अनुपात क्या होगा। तो ये तो बिल्कुल आसान सवाल है, हम ऑलरेडी जानते हैं कि volume जब लेंथ के सापेक्ष मोड़ेंगे और जब ब्रेड्थ के सापेक्ष मोड़ेंगे तो जो volume का रेशियो है वो क्या आएगा, एल अपॉन बी, और लेंथ है इसकी बीस, ब्रेड्थ है बारह, यानी ट्वेंटी बाई ट्वेल्व, यानी कि अनुपात हमारा आ जाएगा पाँच अनुपात तीन। ठीक है, एग्जैक्टली फाइव बाई थ्री आ जाएगा। हमें यहाँ पे volume निकालने की कोई जरूरत थोड़ी है। क्लियर है, कहीं कोई समस्या? अब अगला सवाल देखते हैं। ये एक अच्छा सवाल है जो सी डी एस दो हज़ार सत्रह में आया है। ठीक है, अगर आप कॉन्सेप्ट को नहीं समझोगे अच्छे से प्रॉपरली तो आप यहाँ पे चार अलग अलग volume निकालने बैठ जाओगे, ठीक है, और अननेसेसरली अपना टाइम जो है वो वेस्ट करोगे, जिसकी यहाँ पे बिल्कुल भी कोई भी जरूरत नहीं है। दो हमें Rectangular शीट्स दी हुई हैं, एक का साइज है two pi cross four pi और दूसरी शीट का साइज है पाई क्रॉस फाइव पाई। हमें एक हॉलो राइट सर्कुलर cylinder इससे बनाना है और इसके लिए हम क्या करेंगे, we have to join a pair of parallel sides of any sheets, यानी कि कुल मिला के हमें किसी भी शीट की समांतर समानांतर भुजाओं को जोड़ के एक खोखला लंबवृत्तीय बेलन बनाना है। तो समानांतर भुजाओं को जोड़ने का मतलब क्या हुआ, वही बात जो हम शुरू से करते चले आ रहे हैं, फोल्ड करना है, इजंट इट सो? भाई अगर समानांतर भुजाओं को जोड़ने का मतलब क्या हुआ कि अगर हमें इस भुजा को इस भुजा से जोड़ना होगा तो क्या करना पड़ेगा, उसके लिए हम फोल्ड करेंगे इसको और फोल्ड करके इन दोनों भुजाओं को जोड़ देंगे, तो हमें फोल्ड ही करना है। ठीक है, लैंग्वेज थोड़ी अलग लिखी हुई है पर बात वही है, सवाल वही है। तो यहाँ पे हमें फोल्ड करना है। क्वेश्चन ये पूछा है इस प्रकार बनाए जा सकने वाले जितने ही बेलन हैं उनमें से अधिकतम संभावित आयतन क्या होगा, यानी कि मैक्सिमम volume का cylinder कौन सा होगा और वो मैक्सिमम volume क्या होगा। ठीक है, अब देखो दो बातें हम समझते हैं। ये चीज़ हम ऑलरेडी जान चुके हैं कि जब हम लेंथ के सापेक्ष मोड़ते हैं और जब ब्रेड्थ के सापेक्ष मोड़ते हैं तो जो रेशियो आता है वो आता है एल अपॉन बी। ज़्यादा volume कब आता है, जबकि हम लंबाई के लंबे भुजा के सा, सा, सापेक्ष मोड़ें, है कि नहीं, यानी कि लंबी भुजा से हम वृत्त का निर्माण करें तभी हमारा जो है volume ज़्यादा आता है। यानी कि पहले वाले केस में अगर हम बात करें तो volume कब ज़्यादा आएगा, जबकि हम फोर पाई के सापेक्ष मोड़ें। सिमिलरली दूसरे वाले में कब आएगा volume ज़्यादा, जबकि हम फाइव पाई के सापेक्ष मोड़ें। क्या ये बात समझ में आती है? यानी कि रेडियस हमारी यहाँ से बनने वाली है, इजंट इट सो, और ऐसे ही रेडियस हमारी इस केस में यहाँ से बनने वाली है। क्या ये बात समझ में आती है? ठीक है, क्या ये बात क्लियर होती है? तो पहले वाले केस में हमारा volume कितना आएगा, मैक्सिमम volume कब आएगा, जबकि हम लेंथ के सापेक्ष मोड़ेंगे। तो पहले वाले केस में volume कितना आने वाला है, volume आएगा हमारा जब हम फोर पाई को टू पाई आर वन के बराबर इक्वेट करेंगे तो यहाँ से हमारी आर वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, R one equal to two आ जाएगा, और एच वन यानी कि हाइट हमारी आ जाएगी टू पाई। ठीक इसी तरह से जब फाइव पाई को टू पाई आर टू के सापेक्ष इक्वेट करेंगे तो हमारा आर टू आ जाएगा five pi by two pi यानी फाइव बाई टू, और एच टू आ जाएगा पाई। अब volume निकाल लेते हैं। पहले वाले केस में हमारा volume आएगा pi R one square H one, यानी कि pi into two into two into two pi, यानी कि एट पाई स्क्वायर। और सेकेंड केस में हमारा volume आएगा pi R two square H two, यानी कि pi into five by two into five by two into pi, यानी कि पच्चीस बटे चार पाई स्क्वायर, जो हो जाएगा six point two five pi square. ज़्यादा volume कब आ रहा है हमारा, जब हम पहले वाले Rectangular Sheet को मोड़ रहे हैं एट पाई स्क्वायर, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी एट पाई स्क्वायर। क्या ये बात समझ में आती है? क्या ये बात क्लियर होती है? ठीक है, लेकिन अभी इस क्वेश्चन को और भी आसान बनाया जा सकता है अगर हम अपनी समझ को और अच्छे से अप्लाई करें तो। अभी और भी आसान बनाया जा सकता है इसको। कैसे बनेगा ये और आसान? ठीक है, देखो हम इंस्टेड सेकंड और फर्स्ट दोनों ही केसेस में volume निकालने के पहले ही ये देख सकते थे कि कौन से केस में हमारा volume ज़्यादा आएगा। ठीक है, ये कैसे देख सकते थे? अभी हमने स्टार्ट में ही देखा है कि volume हमारा क्योंकि है पाई आर स्क्वायर एच, यानी कि volume हमारा आर स्क्वायर इंटू एच के समानुपाती है। ठीक है, तो इंस्टेड ऑफ volume निकालने के आप बस इतना करो कि जिस साइड से आप रेडियस बनाने वाले हो उस साइड का स्क्वायर और जिस साइड से हाइट बनाने वाले हो उस साइड को मल्टीप्लाई करके आप एक अप्रॉक्सीमेशन ले सकते हो volume का। क्या ये बात समझ में आती है? ठीक है, यानी कि जिस साइड से हम रेडियस बनाने वाले हैं वो कौन सी साइड हुई? पहले वाले केस में हुआ फोर पाई वाला साइड, और हाइट बनाएंगे टू पाई वाले साइड से। ठीक है, पाई तो सभी में आ रही है, यहाँ भी पाई है, पहले वाले केस में भी दोनों ही साइड में पाई आ रहा है, दूसरे वाले केस में भी दोनों ही साइड में पाई आ रहा है। तो आप फोर और टू पे फोकस करो पहले वाले केस में, और दूसरे वाले केस में फाइव और वन पे फोकस करो। यानी कि पहले वाले केस में जो हमारा वी वन आएगा वो आएगा फोर का स्क्वायर, क्योंकि अब रेशियो निकाल रहे हैं यहाँ पे, हमें एग्जैक्ट वैल्यू नहीं निकाल रहे हैं, तो फोर स्क्वायर इंटू टू, और वी टू हमारा आएगा फाइव स्क्वायर इंटू वन, तो ये वैल्यू आ जाएगी सोलह दूनी बत्तीस और ये वैल्यू आ जाएगी पच्चीस। तो हमारा वी वन और वी टू का जो अनुपात आएगा वो आएगा बत्तीस अनुपात पच्चीस। क्या ये बात समझ में आती है? ठीक है, और जैसे ही ये वैल्यू हमें पता चल गई तो हमें पता चल गया कि मैक्सिमम volume कब आएगा, वी वन के केस में। तो हमको सिर्फ और सिर्फ पहले वाले केस में volume निकालना है। ठीक है, और volume में क्या करेंगे हम भाई, L square B upon four pi से भी निकाल सकते थे, इजंट it so? Otherwise इतना भी करोगे तो भी आपका सेकंड्स में आंसर आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। क्या कॉन्सेप्ट समझ में आया, क्या आपको बात समझ में आई? ठीक है, तो हमको सिर्फ और सिर्फ इतना ही करना था, इससे ज़्यादा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं थी। अब इस पे बेस्ड एक और क्वेश्चन देख लेते हैं ताकि आपको ये चीज़ें और बेहतर तरीके से क्लियर हो जाएं। तो सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हमने दो शीट बनाई है, दो शीट हमें दी गई है, बिल्कुल सिमिलर सवाल है। एक शीट का एरिया है three pi into four pi, लंबाई है फोर पाई, चौड़ाई है थ्री पाई, और दूसरी शीट है हमारी two pi into six pi, यानी कि curved surface area दोनों ही का सेम होगा। भाई दोनों का एरिया तो सेम ही आ रहा है, two pi into six pi भी ट्वेल्व पाई स्क्वायर है और three pi into four pi भी ट्वेल्व पाई स्क्वायर है, लेकिन volume तो डिफरेंट होगा जो हमारे सिलेंडर्स बनेंगे। ठीक है, अब हम सेम नॉलेज अगर इस्तेमाल करें, हमें पता है volume होता है proportional to R square into H, और पहले वाले केस में हमारा volume तब ज़्यादा आएगा जबकि हम टू पाई आर वन इसको रेडियस लें, इजंट इट सो? जब हम फोर पाई के लंबाई के सापेक्ष फोल्ड करें, और ठीक वैसे ही दूसरे केस में भी यही होने वाला है, जब लंबाई के सापेक्ष फोल्ड करेंगे यानी टू पाई are to के बराबर होगा सिक्स पाई। आर वन यहाँ से आ गया टू, are to आ गया थ्री, और हाइट तो थ्री पाई टू पाई है ही है, बस आर स्क्वायर एच की वैल्यू निकाल लो। तो आर स्क्वायर एच पहले वाले केस में कितना आएगा, वी वन कितना आएगा, वी वन में आएगा आर स्क्वायर एच टू का स्क्वायर इंटू थ्री पाई, और वी टू में आएगा थ्री का स्क्वायर इंटू टू पाई, यानी कि चार तिहाई बारह पाई, और यहाँ सेकंड केस में आएगा एटीन पाई। यानी कि सीधी सी बात है कि वी टू के केस में हमारा जो volume है वो ज़्यादा आने वाला है। बस खत्म हो गया सवाल हमारा। ठीक है, तो वी टू कितना आएगा यहाँ पे, pi into three into three into two pi, pi R square H, यानी कि eighteen pi square, option B, ये आंसर हो जाएगा। क्या ये बात समझ में आती है? क्या सेशन आपको समझ में आया? सेशन में जो भी कॉन्सेप्ट हमने जो भी बातें डिस्कस की वो आपको क्लियर हुई? क्या cylinder के कॉन्सेप्ट को आप और बेहतर तरीके से समझ पाए? अगर सेशन पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर चैनल को आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा। और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो, क्वेरी हो, फीडबैक हो तो कमेंट में ज़रूर मेंशन कीजिएगा। कोई अप्रिसिएशन हो, कुछ अच्छा लगा हो आपको इस सेशन में तो ज़रूर मेंशन कीजिएगा।
ठीक है। और सेशन को लाइक भी ज़रूर किया कीजिए, अगर हम आपके लिए इतना एफर्ट करते हैं तो आप भी अपने साइड से कोशिश करिए कि अगर आपको सेशन अच्छा लग रहा है तो अपने दोस्तों से भी शेयर कीजिए और बाकी ग्रुप्स में जहाँ ग्रुप्स और चैनल्स जहाँ पे भी आप फैला सकते हो फैला दीजिए, ठीक है। जितने ज़्यादा लोग देखेंगे उतना अच्छा लगेगा, ठीक है, उतना ही आगे के सेशन बनाने में मज़ा आएगा। अगर आप नए हो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और पीछे के सेशंस को भी, और भी जो हमने टॉपिक्स पे बनाए हैं सेशंस उनको भी ज़रूर कवर कीजिएगा, ठीक है। और साथ में ही अगर आप किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे चाहते हो कि सेशन जल्दी बनाया जाए तो आप कमेंट में मेंशन कर सकते हो कि इस टॉपिक पे सर सेशन जल्दी बना दीजिए, तो मैं कोशिश करूँगा कि उस पर पहले सेशन बनाया जाए, ठीक है। और कल से हम एवरेज के क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे, एवरेज का टॉपिक स्टार्ट करेंगे। तो अभी आज फिलहाल इस सेशन में इतना ही रखते हैं। बाय बाय, टेक केयर, ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए और जहाँ पे भी दूसरों की मदद करने की ज़रूरत पड़े तो ज़रूर करिएगा।